नमस्कार, आप देख रहे हैं वॉइस ऑफ पानीपत और मैं हूं आपके साथ सोनम। एक तरफ जहां तीन कृषि कानूनों के विरोध में किसानों का धरना लगातार जारी है, तो वहीं दूसरी तरफ हरियाणा सरकार की तरफ से भी पिछले दो दिनों से हरियाणा के सत्रह जिलों में इंटरनेट की सेवाएं जो है वो बंद कर दी गई है। तो जो भी दर्शक इस खबर को देख रहे हैं तो सबसे पहले आप इस वीडियो को जितना ज़्यादा हो सके वो शेयर ज़रूर करें। आपको एक बड़ी खबर देनी है, वो बड़ी खबर क्या है आपको बता दें कि बड़ी खबर ये है कि इंटरनेट जो कि पिछले दो दिनों से बंद था, आज शाम पाँच बजे के बाद इंटरनेट जो है शुरू होने को कहा गया था, लेकिन अब ऐसा नहीं होगा क्योंकि हरियाणा की हरियाणा सरकार की तरफ से फिर से एक बार गाइडलाइन जारी कर दी गई है। आपको बता दें कि कल यानी एक फरवरी शाम पाँच बजे तक जो है इंटरनेट की सेवाएं वो बंद रहेंगी। तो आपसे अपील यही रहेगी कि आप इस खबर को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर करें, क्योंकि लगातार जो है दो दिनों से इंटरनेट की सेवाएं बंद थी, अब जो है तीसरे दिन भी इंटरनेट की सेवाएं वो बंद रहेंगी। हालांकि अभी तक ये नहीं पता कि ये जो नई गाइडलाइंस आई हैं वो कब तक रहेगी, क्या लगातार इसी तरीके से जो है आए दिन जो है इंटरनेट बंद होंगे, क्योंकि इंटरनेट की वजह से कहीं ना कहीं आप लोगों को बहुत ज़्यादा दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है। अगर हम बात करें पानीपत की, तो पानीपत में सबसे ज़्यादा व्यापार जो है होता है। ई बिलिंग नहीं हो पा रही है इंटरनेट बंद होने की वजह से, जिसकी वजह से करोड़ों का जो नुकसान है वो जो है व्यापारियों को हो रहा है, क्योंकि जहां किसान पैंसठ दिनों से धरने पर बैठे हुए हैं उसकी वजह से पानीपत का जो व्यापार है वो करोड़ों का जो नुकसान उन्हें हुआ है। तो रही रही कसर जो है वो इंटरनेट ने पूरी कर दी, क्योंकि इंटरनेट बंद होने की वजह से ई बिलिंग नहीं हो पा रही है, तो उसकी वजह से भी व्यापारियों को काफ़ी कुछ ज़्यादा जो है नुकसान देखने को मिल रहा है। वहीं अगर दूसरी जगह बात करें तो बच्चों को भी काफ़ी ज़्यादा नुकसान हो रहा है, क्योंकि नौ महीने से लगातार जो बच्चे हैं वो मोबाइल पर यानी कि इंटरनेट के ज़रिए पढ़ाई कर रहे हैं, उन्हें भी अपनी स्टडी करने में काफ़ी ज़्यादा जो है दिक्कतें हो रही हैं। तो अगर तो इसकी वजह से कहीं ना कहीं आप सभी लोगों को परेशानियां जो झेलनी पड़ रही हैं, व्यापार की बात करें या फिर दूसरी चीज़ों की बात करें, सभी तरह की जो दिक्कतें हैं वो आप लोगों को हो रही है। तो आपसे अपील यही रहेगी कि आप इस वीडियो को जितना ज़्यादा हो सके वो शेयर ज़रूर करें, क्योंकि हरियाणा सरकार लगातार इंटरनेट पर पाबंदी इसलिए लगा रही है क्योंकि उनका कहना है कि किसान आंदोलन की वजह से जो खबरें आ रही हैं वो अफवाह के तौर पर ना फैले। लेकिन कहीं ना कहीं ये देखा जा रहा है कि हरियाणा सरकार की तरफ से यूट्यूब, फेसबुक पर या फिर ऐसी खबरों पर भी रोक लगाई जा सकती है जो अफवाह की तरह ना फैले। इंटरनेट पर पाबंदी लगाना वो किस हद तक सही है, आप कमेंट करके ज़रूर हमें बताएं। तो अभी के लिए फ़िलहाल इतना ही, नमस्कार।